नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel viral topic में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो आपका लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर ब्लूप्रिंट है वो एमपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग क्लास ट्वेल्थ मैथ्स का जो आपका लेटेस्ट ब्लूप्रिंट है उसको पूरे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में दोस्तों जो आपका Reduce Syllabus है उसके बारे में भी यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी यहाँ पे आप स्किप मत करिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका ट्वेल्थ क्लास का बारहवीं गणित का पेपर आपका सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों अगर देखें तो अभी आपके पास लगभग पूरे पूरे दो महीने हैं, क्योंकि आज यानी कि दोस्तों ग्यारह मार्च को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आपके पास अभी पूरे दो महीने का काफ़ी अच्छा समय है। आप चाहें तो दोस्तों अभी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं और मैथ्स में दोस्तों यहाँ पे अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग पूरा जो आपका लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर ब्लूप्रिंट है पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का ब्लूप्रिंट को समझने में दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप सभी के लिए दोस्तों उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की भी यहाँ पे पूरी डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो ब्लूप्रिंट देखने से पहले सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप ये देख लीजिए, मैंने जो आपके मैथ्स के जितने भी यहाँ पे चैप्टर हैं उन सभी के नाम आपको इंग्लिश में भी लिख दिए और उसी के बाजू में हिंदी में भी लिख दिए, क्योंकि दोस्तों एमपी बोर्ड जो भी यहाँ पे चीज़ें करता है कुछ इंग्लिश में दे देता है, कुछ हिंदी में दे देता है, इसलिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो भी आपके चैप्टर के नाम इंग्लिश में जिनको क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं, ताकि आपको ब्लूप्रिंट समझने में यहाँ पे दिक्कत ना आए। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे हम लोग ब्लूप्रिंट को देख लेते हैं। जो आपका पेपर है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस को है। अभी आपके पास पूरा दो महीने का यहाँ पे समय है। आपको जो पेपर है दोस्तों यहाँ पे सौ नंबर का आएगा, जैसा कि आप सभी को पता है। और अगर बात करें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की, तो वैसे तो दोस्तों टोटल आपके छब्बीस क्वेश्चन आएंगे, इक्कीस तो क्वेश्चन आपके अलग हो गए और बाकी दोस्तों जो आपके पाँच क्वेश्चन है, पाँच क्वेश्चन के अंदर दोस्तों आपके पाँच पाँच पार्ट रहेंगे। जैसे अगर हम लोग देखें जो आपके शुरू के जो पांच क्वेश्चन होंगे ना दोस्तों, जो आपका पहला क्वेश्चन होगा उसमें आपको कुछ चार ऑप्शन दिए होंगे और चार में से कोई एक विकल्प सही होगा जो कि दोस्तों आपको टिक करना पड़ेगा, जो कि आपको अपनी कॉपी में लिखना पड़ेगा। और जो दोस्तों आपका दूसरा प्रश्न होगा जो कि आपका रिक्त स्थान भरो यानी कि फिल इन the blanks वाला होगा। तीसरा जो आपका क्वेश्चन होगा जो कि आपकी सही जोड़ी मिलाओ यानी कि दोस्तों आपका मैच the column वाला क्वेश्चन होगा। फिर आपका एक ट्रू फॉल्स यानी कि सत्य असत्य वाला फोर्थ नंबर का क्वेश्चन होगा। और पांचवें नंबर का दोस्तों जो क्वेश्चन होगा जिसमें आपके पांच पार्ट होंगे, जिसमें दोस्तों आपको एक शब्द में यहाँ पे एक शब्द भी बोल सकते हैं या फिर आप एक वाक्य भी बोल सकते हैं, उसमें आपको उत्तर लिखना पड़ेगा। इस तरीके के आपके शुरू के पाँच प्रश्न हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों जो आपके बाकी जो इक्कीस प्रश्न होंगे वो आपके कुछ इस तरीके से यहाँ पे डिवाइड होंगे। सबसे पहले बात करते हैं आपके जो दो नंबर वाले प्रश्न होंगे दोस्तों, वो आपके कुल यहाँ पे पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनके कुल नंबरों की संख्या बात करें तो दस नंबर के आपके यहाँ पे प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके बाद आपके जो तीन नंबर वाले प्रश्न होंगे वो टोटल दोस्तों आपके यहाँ पे चार प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि बारह नंबर आपके यहाँ से कवर हो जाएंगे।
इसके बाद बात करते हैं चार नंबर वाले प्रश्नों की, तो चार नंबर वाले दोस्तों आपके सबसे ज़्यादा यहाँ पे सात प्रश्न पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके 28 नंबर का जो आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे वो आपके चार चार नंबर वाले हो जाएंगे। अब बात करते हैं पाँच पाँच नंबर वाले प्रश्नों की, तो पाँच पाँच नंबर वाले दोस्तों यहाँ पे आपके कुल पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। इस तरीके से आपके 25 नंबर आपके पाँच पाँच नंबर वाले क्वेश्चन से हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो आपको पार्ट के नाम दिए आपको हिंदी में दिए, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया आपको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो वहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपके लिए कौन सा है। तो यहाँ पे आप देखिए दोस्तों, ये आपको दिख रहा है सोलह नंबर का इस पार्ट से आपका पूछा जाएगा, जो कि आपका समाकलन है। समाकलन को दोस्तों इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंटीग्रल वाला जो आपका चैप्टर है, चैप्टर नंबर सेवन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिससे आपको दोस्तों यहाँ पे टोटल सोलह नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें आपका एक जो आपका क्वेश्चन होगा वो पाँच नंबर का होगा। फिर आपके दो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे दो दो नंबर वाले, और यहाँ पे दोस्तों देखिए सात क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एक एक नंबर वाले। इसलिए दोस्तों जो आपका चैप्टर नंबर सेवन है, जिसको आप समांकलन या फिर आप इसको इंटीग्रल्स बोलते हैं, इसको आप दोस्तों थॉरोली अच्छे तरीके से पढ़िएगा। हर एक छोटी छोटी चीज़ को आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सात नंबर के दोस्तों आपके एक एक नंबर वाले यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसलिए पिछले पाँच सालों में आपके जितने भी यहाँ पे मैथ्स के पेपर हुए हैं उसको दोस्तों अच्छे तरीके से एनालिसिस करिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हमसे बोलते हैं कि सर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कुछ नहीं होते, आपके पिछले पाँच सालों में जितने भी यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे गए वही आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। और इस चैप्टर के दोस्तों यहाँ पे जितने भी आपके फॉर्मूला है आप सब अच्छे तरीके से यहाँ पे कवर कर लीजिएगा, क्योंकि एक एक नंबर वाले दोस्तों जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, बेसिक चीज़ आपको पता है, तो आप यहाँ पे आसानी से कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं आपके जो दूसरा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ पे आप देखिए आपको ये आपको दिख रहा होगा टू पॉइंट वन नंबर पर लिखा है, जो कि आव्यूह लिखा है। इसको दोस्तों इंग्लिश में मैट्रिक्स वाला जो आपका चैप्टर है, मैट्रिक्स इसको बोलते हैं। ये आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे दोस्तों आपके बारह नंबर के यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक तो आपका पाँच नंबर का प्रश्न हो जाएगा, एक चार नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, एक दो नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा और एक नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक आपको दिख रहा होगा थ्री पॉइंट वन पे सातत्य एवं अवकलनीयता, इसका जो आपका इंग्लिश में जिसको नाम बोलते हैं कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, दोस्तों ये आपका चैप्टर है। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर से बारह नंबर के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपका एक पाँच नंबर वाला क्वेश्चन हो जाएगा, एक तीन नंबर वाला क्वेश्चन हो जाएगा, एक दो नंबर वाला हो जाएगा और एक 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 नंबर वाले आपके दो प्रश्न हो जाएंगे। तो इन चैप्टर को दोस्तों आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं जो आपका चौथा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ पे आप देखिए आपको दिख रहा होगा प्रायिकता, जो कि आपका प्रोबेबिलिटी वाला चैप्टर है। आप इसको दोस्तों बिल्कुल भी यहाँ पे स्किप मत करिएगा, बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। इससे दोस्तों आपके चार चार नंबर वाले दो प्रश्न आने हैं। तो जो आपकी एनसीईआरटी की बुक में जितने भी क्वेश्चंस दिए हैं, जितने भी आपको एग्जाम्पल दिए हैं दोस्तों, उसको अच्छे तरीके से आप सॉल्व कर लीजिए। अच्छे तरीके से दोस्तों आपको रटे हुए होने चाहिए, ताकि दोस्तों अगर वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं तो आपको दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल भी मिस नहीं होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों बात करें एमपी बोर्ड की, तो एमपी बोर्ड में मैथ्स के जो भी क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम आपकी जो बुक है उसी से ही पूछे जाते हैं। इसलिए आपको बुक के दोस्तों जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूरे बनने चाहिए।
तो आपको ये मैंने आपको चार इंपॉर्टेंट चैप्टर यहाँ पे बता दी जिससे आपके सबसे ज़्यादा मार्क्स का आने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखिए आपको जो चैप्टर नंबर 2.2 यहाँ पे दिया है सारणिकी। सारणिकी को दोस्तों इंग्लिश में बोलते हैं आपका डिटर्मिनेंट वाला जो चैप्टर है, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपका एक चार नंबर वाला क्वेश्चन आना है, एक तीन नंबर वाला क्वेश्चन आना है और एक एक नंबर वाला यहाँ पे क्वेश्चन आना है। इसके बाद दोस्तों जो आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर यहाँ पे आप देखिए 3.5 अवकल समीकरण। अवकल समीकरण को दोस्तों जो इंग्लिश में बोलते हैं आपका चैप्टर नंबर नाइन यानी कि पार्ट नंबर नौ है, डिफरेंशियल इक्वेशन वाला चैप्टर, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इससे दोस्तों आपका पाँच नंबर का एक यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिर आपका दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपका एक नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने ब्लूप्रिंट को समझ सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर मैंने आपको बता दिया, जो आपका ये 3.3 यहाँ पे दिया ना, समाकलन। समाकलन को मैंने आपको इंग्लिश में बता दिया क्या बोलते हैं, इंटीग्रल। आपका जो चैप्टर है chapter number seven most important chapter है। दोस्तों एनसीईआरटी में आपके जितने भी यहाँ पे क्वेश्चंस दिए आप उसको अच्छे तरीके से लगा लीजिए। आपके पास दो महीने का समय है, अगर आप दोस्तों सही से तैयारी करोगे ना तो डेफिनेटली आप अच्छे नंबरों से यहाँ पे पास हो जाओगे। और अगर आपके दोस्तों यहाँ पे 75 से ज़्यादा परसेंटेज बन जाते हैं क्लास ट्वेल्थ में, तो दोस्तों यहाँ पे जो आपकी कॉलेज की जो फीस होती है पूरी तरीके से माफ़ हो जाती है। इसके बारे में दोस्तों बहुत सारी वीडियो हमारे चैनल पर पहले से ही उपलब्ध है। अगर आपके 75 से ज़्यादा परसेंटेज बन जाते हैं तो आप मेधावी छात्र योजना के पात्र हो जाते हैं और आपको दोस्तों यहाँ पे स्कॉलरशिप भी मिलती है। और अगर आपके दोस्तों 85 से ज़्यादा परसेंटेज बन जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं लैपटॉप के लिए। आप दोस्तों यहाँ पे थोड़ा नीचे देखते हैं तो यहाँ पे आप देखिए आपके जो दो नंबर वाले प्रश्न होंगे इसका आपको दोस्तों तीस शब्दों के अंदर उत्तर देना पड़ेगा। तीन नंबर वाले प्रश्नों का आपको पिछहत्तर शब्दों में उत्तर देना पड़ेगा। चार नंबर वाले प्रश्नों का दोस्तों आपको 120 शब्दों में उत्तर देना पड़ेगा। पाँच नंबर वाले प्रश्नों का आपको दोस्तों यहाँ पे डेढ़ सौ शब्दों में उत्तर देना पड़ेगा। आप यहाँ पे पॉइंट नंबर थ्री देख सकते हैं, जो आपके चालीस प्रतिशत जो आपके प्रश्न रहेंगे दोस्तों वो आपके ईजी रहेंगे, पैंतालीस परसेंटेज जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे दोस्तों वो आपके सामान्य रहेंगे, और जो पंद्रह प्रतिशत यानी कि जो पंद्रह परसेंट आपका जो एग्जाम का कंटेंट रहेगा दोस्तों वो आपका हार्ड रहेगा यानी कि आपका कठिन रहेगा। इसका दोस्तों बात करें Reduce Syllabus की, तो यहाँ पे आप Reduce Syllabus देख सकते हैं। Reduce Syllabus में दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको देखने वाली है यहाँ पे आप देखिए, आप इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक तो आपका वेक्टर हो गया और जो थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री है दोस्तों, जो आपका वेक्टर और जो थ्री डी ज्योमेट्री यानी कि जो आपका चैप्टर नंबर टेन और चैप्टर नंबर इलेवन ये आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, ये आपका पूरा यहाँ पे चैप्टर हटा दिया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका लिखा है कंप्लीट डिलीटेड, तो ये आपको चैप्टर नहीं पढ़ना। इसके अलावा अगर हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हो तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी यहाँ पे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पे आप देखिए आपका पहला जो चैप्टर लिखा है रिलेशन एंड फंक्शन, इसमें आपको कंपोजिट फंक्शन और इनवर्स ऑफ अ फंक्शन ये आपको नहीं पढ़ना। आप अगर हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा है तो आप कंपोजिट फंक्शन को गूगल ट्रांसलेट करके हिंदी में समझ सकते हैं और अपनी बुक में इसको मार्क कर लीजिएगा। आपको ये वाला टॉपिक और ये वाले चैप्टर से ये वाला जो टॉपिक है ये आपको नहीं पढ़ना। इसी तरीके से जो आपका सेकेंड चैप्टर जो कि आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, जो कि दोस्तों आपका प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन है, इससे दोस्तों आपको graph of inverse trigonometric function जो ग्राफ वाला पार्ट है वो आपको नहीं पढ़ना है।
साथ में elementary properties of inverse trigonometry functions नहीं पढ़ना। तो दोस्तों जितने भी टॉपिक दिए आप अपनी बुक में देखिएगा, आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसको मार्क कर लीजिएगा और ये टॉपिक अब आपको नहीं पढ़ना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं आपके सभी सवालों को जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आपने दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ में बेल के आइकन को ज़रूर दबाएगा ताकि दोस्तों आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहें। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, thank you so much.